तो गाइस, Marvel और DC उनिवर्स में बहुत सारे ऐसे सूपर हीरोज और सूपर विलन्स हैं जो हमारी सोच से भी जादा पाउर कुल है एक्जामपल के तौर पे, डेड़पुल किसी को भी बेवकूफ बना के मार सकता है तो गाइस, मैं हूँ सुवेलामपल चौधरी, आप देख रहे हैं सूपर लॉजिक और आज हम चालेंगे कि हल्क कितना पावरफुल है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले स्ट्रंथ की बात करते हैं हल्क के फिजिकल पावर्स के आगे ना इंसान टिक पाया, ना मशीन, ना भगवाल ऐसा कई बार देखा गया है कि हल्क की ताकत के आगे सब छोटे पड़ गए चाहे हम बात करें मार्वल कॉमिक्स में थौर, हर्क्योलिस, अबॉमिनेशन, हाइपरियन या संट्री की या फिर डीसी कॉमिक्स में सूपरमैन, शाजाम, वंडर वुमेन या मार्शियन मैन हंटर की हल्क इन सबसे पाउरफुल नहीं है, पर हल्क इन सबसे कई गुना जादा स्ट्रॉंग है हल्क की ताकत हमें रिसेंटली देखने को मिली जब उसने इंफिनिटी इशू 6 में एक स्टार को उठा लिया तो अब कुछ कैलकुलेशन करते हैं हमारा सन एक छोटा स्टार है, जिसका मास अर्थ से 3,30,000 गुना ज्यादा है अब कंपेरिसन के लिए थौर को उठाते हैं, जो की अभी मेंशन किये हुए कैरेक्टर्स में बेस्ट है थौर 9 प्लैनेट का वेट उठा सकता है, पर फिर भी अगर मान के चले कि थौर 1 किलो उठा सकता है तो हल्क 330 टन्स उठा सकता है और मैं 10 किलो आटा अब बात करते हैं स्पीट की हल्क को सबसे फास्ट हिरोस की लिस्ट के आस पास भी नहीं रखा जा सकता हल्क के पैरो के मसल्स में इतना फोर्स पैक्ट है कि अगर वो दौर ना चाहे भी तो भी वो जमीन तोड़ देगा इसलिए वो दौर नहीं सकता पर हल्क जबरदस छलांगे लगा सकता है और उसकी सबसे बड़िया चलांग मानी जाएगी जब हल्क ने उच्टे हुए शिल्वर सर्फर पो पकड़ लिया था जो कि मारवल के पॉस्ट स्पीड स्टर में से एक है हलाग कि Silver Surfer और Fast Move कर सकता है पर फिर भी ये हल्क की Best Speed मानी जाएगी और मेरी Best Speed है 10 10 क्या? Speed अब Healing Factor की बात करते हैं Marvel Cinematic Universe में हमने आज तक हल्क को कभी कटते या छिलते वे नहीं देखा Healing Factor की बात करी जाए तो सबसे पहले नाम आता है Deadpool का जो की अपने खून से वापिस जिन्दा हो रखा है पर हल्क का Healing Factor उससे भी जाधा Strong है वो अपने आपको चोट कम पहुचने देता है इसलिए हमें उसका Healing Factor देखने को नहीं मिलता हल्क अपने Flesh के एक टुकडे से वापिस जिन्दा हो चुक है हल्क ने कई बार अपना चेहरा उखाड दिया और वापिस ठीक हो गया एक बार Wolverine ने हल्क के ब्रेन के टुकडे टुकडे कर दिये थे पर वो उससे भी हील कर पाया Comics में सब possible है Stamina हल्क एक ऐसा engine है जो की गुसे के fuel पर चलता है हल्क कभी ठकता नहीं थोर ठक सकता है कई सालों तक लड़ते लड़ते पर हल्क कभी नहीं ठक सकता हल्क को लड़ते लड़ते खाने पीने की भी ज़रूरत नहीं है और extreme cases में हल्क को सास लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती अब बात करते हैं durability की पूरे युनिवर्स में बहुत कम चीज़े हैं जो हल्क को नुकसान पहुचा सकती हैं जैसे कि वाइब्रेनियम, एड्मैंटियम, मियोनेर और हल्क बस्टर आर्मर का मुक्का पर एक लंबी लड़ाई के बाद इन सब चीज़ों का भी असर खतम हो जाता है एक्जामपल के तौर पर, कॉमिक्स में बुलवरी ने ये लोटिस किया कि हल्क की स्किन काटना मुश्किल हो जाता है थोड़ी देर लड़ने के बाद हल्क, गैलिक्टर्स के एटाइक को जहिल के भी अपने कपड़े जाड़ चुका है इसा नहीं है कि अगर हल्क को एक बार किसी चीज से मारा जाए तो दूसरी बार वो उस चीज से नहीं मारा जा सकता ऐसा डूम्स डे के साथ होता है पर हल्क की बॉड़ी अपने आसपास के एंवार्मेंट में ढ़ल जाती है इग्जांपल के दौर पर स्पेस में हल्क को सास लेने की सवर्वत नहीं पड़ती और अगर हल्क पानी में जाए तो वो गिल्स डेवलप कर लेगा अब बात करते हैं टेलीपैथी की हल्क की स्ट्रेंथ उसके मसल्स तक ही नहीं हल्क की स्ट्रेंथ उसके ब्रेन तक भी है हल्क के दिमाग को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता Marvel Comics के बेस्ट टेलिपैथ Charles Xavier और Emma Frost मिलके भी हल्क के दिमाग को कंट्रोल करके हल्क को शांत नहीं कर पाए हला कि Professor Xavier इतने पाउरफुल है कि वो Phoenix host को शांत कर सकते हैं अगर हल्क के दुश्मन हल्क की ताकत से नहीं हारे तो वो हारे हैं हल्क के गामा रेडियेशन से हल्क के strongest form में हल्क गामा रेडियेशन के ब्लास्ट छोड़ सकता है जिससे एक मिनट में एक सूपर नोवा से भी जादा एनर्जी प्रोडियूस हो सकती है हम सब जानते हैं एक स्टार के मरने पर एक सूपर नोवा ब्लास्ट होता है तो आप अंदाजा लगाई सकते हैं कि हल्क के गामा रेडियेशन ब्लास्ट कितने पाउरफुल होंगे अभी तक हमने जितनी भी चीज़े देखी वो सब साफ बताती है कि हल्क कितना पाउरफुल है पर हम नज़र डालते कुछ उन लोगों पर जिन्होंने हल्क को आज तक सबसे तगडी टक कर दिया थौर, हाइपेरियन, सेंट्री, जगर्नौट, सिल्वर सॉफर, क्लाडियेटर और हर्केलिस ये सारे वो कैरेक्टर्स जिनके पास बे हिसाब ताकत है बलकि इनमें से दो तो भगवान है मार्वल कॉमिक्स में अभी तक सिर्फ दो ही कैरेक्टर्स है जिनने हल्क अभी तक हरा नहीं पाया जगरनौट और सिल्वर सॉफर और मज़ेगी बात ही है कि हिंदोने के राइट्स फॉक्स के पास है तो गाइस यह था एक कोलाबरेशन वीडियो सॉपर सॉपर और लॉजिकल पारडॉक्स का आपके लिए अगर हमसे कोई डीटेल मिस हो गई या अगर आपको हलक के बारे में और भी कुछ पैक्स पता है तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता है और हमें बाकी के सोशल मीडिया प्लाटफॉर्मस फेस्बोक, एंस्टेग्राम, ट्विटर और गूविल प्लस में फॉलो करना ना भोले हम लिटरली हर जग है तो गाइस अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो लाइक करो यार और ऐसे कई सारे सूपर कंटेंट के लिए आमन के चैनल सूपर सूपर को सब्सक्राइब करो और अगर आप साइंस रिलेटेट स्टब में इंट्रेस्टेट हो तो मेरे चैनल लॉजिकल पैरेडॉक्स क को सब्सक्राइब करना मद बोलना because now you're super smarter than before